दोस्तों आप import export business करना चाहते हैं इसलिए आपने इस वीडियो पर click किया है और आपने बिल्कुल ठीक बड़ा है how to start import and export business without investment आज बहुत सरे लोग import export करना चाहते हैं तो उनके पास या तो import export से सम्बंदित जानकारी नहीं है या जानकारी होने के बावजूद भी उनके पास इतना पैसा नहीं है कि वो विदेश व्यापार कर सकें आज हम इसी विशा पर बात करने वाले हैं कि how to start import export without investment बिना किसी निवेश के import export कैसे शुरू करें तो सबसे पहली महतपूर्ण बात है अगर आप import export करना चाहते हैं तो कुछ basic steps हैं जिने आपको follow करना है और वो steps follow करन निसे without investment जी हां without investment import export कर सकते हैं तो सबसे पहले में वो steps समझने की वह कौन से steps हैं जिनको हमें अपनाना है ताकि हम import export business शुरू कर सके नबर वान सबसे पहले आपकी firm आपकी organization आपकी company का एक नाम होना चाहिए friends कहते हैं किसी भी business में नाम का बहुत बड़ा impact होता है आपका नाम represent करता है कि आप किस तरह का काम करते हैं इसलिए अगर आप import export से संबंदित business करना चाहते हैं तो आपकी company के साथ जो word जोड़ना चाहिए जिस तरह से exporters या exam या impacts या overseas ये चारपाँ जैसे words हैं जब किसी भ रगता है कि import export based company है जैसे हमारी company है ज्यान overseas ग्रान overseas अब ज्यान overseas जैसे हम लिखते हैं दो सबको पता होता है कि company या import export करती है या import export से संबंदित किसी कारे में जुड़ी हुई है यह ग्यान impacts या ग्यान exporter या ग्यान एक्जिम इस तरह का नाम हमें रखना चाहिए जैसे हमारी limited company नाम है Metas overseas limited अब Metas overseas limited एक export based company क्योंकि overseas वर्ड आते ही यह represent होता है पहली सबसे पहले अपनी company का नाम select करें कि किस नाम से आप करना चाहते हैं जिसे ज्यान overseas Metas overseas राम और शाम और शाम एक्जिम राम एक्सपोर्ट जो भी नाम आप रखना चाहते हैं और साथ में चार तरह के वर्ड में स्वामित व्यपार होगा single owner based business या partnership होगी आप दो या तीन लोग मिलकर उस business को करने वाले हैं कई बार जब हम sole proprietorship करते हैं तो वहां पर हमारी credibility पर थोड़ा सा doubt रहता है लेकिन जैसे हम उसको partnership LLP या private limited company limited company के रूप में करते हैं तो हमारी विश्वरसनीता strong हो जाती है तो आप उसको proprietorship में भी कर सकते हैं partnership दो या दो से अधिक लोग मिलकर आप उस business को चला सकते हैं LLP limited liability partnership company भी आप रजिस्टर कर सकते हैं private limited company private limited company में करना है इसका मतलब अगर आपने example के मान लीजिए आपने रखाया एक्स वाई company z overseas private limited तो यह आपकी company का नाम हो गया second important बात क्या है obtain the tax registration और tax registration क्या है GST number पहले दो बहुत सारे number हो तोरे service tax है 10 है 10 है बहुत सारे number से आपको लेने होते थे पर आप तो simple है आपको केवल GST number लेना है goods and services tax का जो registration है वह आपको करना है जो भी हमारे government of India की tax authority है यह काम आपने chartered accountants से भी करा सकते हैं आपका chartered accountants आपके भिहाव पर आपको GST number issue करवा देगा जिसमें आपके basic document लगेंगे आपकी फर्म का नाम फर्म का registration फर्म के step है आपको एक ऐसे bank account में bank में current account खोलना है जो preferably authorized हो international transaction करने के लिए अब आप सोचेंगे कि यह कौन सा bank होता है हर वो bank जिस तरह के bank आपके पास है SBI HDFC ICC bank है बहुत सारे banks है इनमें से बहुत सारे banks specialized होते हैं जो foreign exchange में deal करते हैं ताकि आपकी जो transaction हो फटाफट से convert होके आपके पास हो क्योंकि जो भी जो आपका buyer है वो आपको payment करेगा dollars में या अपनी देश की currency में और आपको मिलनी चाहिए आपके देश की currency में तो इसका मतलब forex system वाले bank में आपको register करना है ताकि कि आप आसानी से जल्दी अपने पैसे वो convert कर सकें वरना अगर आपके बैंक में forex नहीं है तो क्या होगा तो यह होगा कि उस उस bank के काम में जिस भी ब्रांच में forex होगा वहां से exchange होगा है जैसे मालीज आप SBI में करती है और आपकी SBI की वो convert करा के पैसा आपको देंगे इसलिए आप यह भी देख लें कि क्या वह आपकी ब्रांच forex में deal करती है यह नहीं करती है तो बैंक सबसे बेस्ट रहेगा सबसे पहला काम company registration GST registration और उसके बाद में आपको bank account खोलना है ऐसे bank में जहां पर forex का system चलता हो next उसके बाद apply for IEC IEC stands for import export code यह import export code government of India का एक department है जिसको हम बोलते हैं DGFT DGFT से हम वो code लेते हैं Zonal DGFT होता है हर state का एक DGFT office होता है जहां से आप registration करा सकते है जोनल director journal of foreign trade DGFT से आप register कर सकते हैं और आज तो system बहुत असान हो गया है आप DGFT की site पर जाएए online अपने सारे document submit कीजिए register कीजिए उनकी online fee submit कीजिए और असानी से आपका import export license आपके पास आ जाएगा है ना तो उसके बाद import export license लिना है इसके बाद में apply for RCMC RCMC बड़ा important role play करता है यहां पर friends RCMC का मतलब होता है registration come membership certificate registration come membership certificate इसके बारे में थोड़ा सापको बताएता हूँ आप जिस भी तरह के product या service में deal करते हैं उस तरह की organizations बनी हुए है आप fabrics में करते हैं उसका अलग division बना हुए आप electronics में करते हैं उसका अलग division बना हुए तो आपको क्या करना है RCMC certificate लेना है और RCMC certificate के लिए आप online apply कर सकते हैं और हर industry का एक RCMC certificate होता है इसका benefit क्या होता है वो मैं आपको आगे बताने वाला हूँ सबसे पहला काम जो आपको next करना है वो है RCMC certificate और यह क्या होता है इसको बोलते हैं registration come membership certificate concerned product of EPC export promotion council of India export promotion council of India ने अलग-अलग division बनाए हुए हैं आप किस तरह का trade करते हैं वहाँ से आपका registration certificate लें क्योंकि जब यहाँ पहली बार export करेंगे न तो आपके पास का जो भी ship अपका डीपो जोगा ICD inland container डीपो जहांसे आपका material export अने वाला है वहाँ पर आपकी membership होना अनिवार रहे है उसके बाद आपको क्या करना है डेवलब करानी है आपको अपनी website अपने selected product से related अभी आपका एक प्रश्ण था कि सर अभी आपने कहा था कि बिना investment के business कैसे करना यह फ्रेंट में आपको बताने वाला हूं बिना investment के कैसे करना है पर investment से करें या बिना investment के करें आपके पास कोई product यह service होनी चाहिए ना जिस भी product और service में आप deal करना चाहते है उस related information आपके पास होनी चाहिए और information कैसे आईगी यह मैं भी आपको बताने वाला हूं तो हमें क्या करना है develop करानी है हमारी website और website के बाद में अब उस website पर अपने सारे products उसकी range उसके catalog उसके brochure उसके images उसके videos सारे upload करके तयार करनी है एक तरह ऐसे आपको range of product की एक profile तयार करनी है जिसमें आपके product के सारे सारी के सारी information प्राइज स्पेसिफिकेशन कंपने डिटेल सब कुछ आपके पास हो और आपको लगता है मैं करूंगा कैसे तो आप देखिए कि बहुत सारी इंपोर्ट एक्सपोर्ट से लेटेड़ वेबसाइट से उनको देखिए 8-10 वेबसाइट देखिए उनसे रेफरेंसे लिजिए उन रेफरेंसिस के अधार पर अपनी वेबसाइट डेवलब कराईगी फ्रेंज ये बेसिक स्टेप्स हैं मैंने का था बिना इंवेस्टमेंट के करें पर कुछ इनवेस्टमेंट आने वाली है आपकी डॉक्युमेंटेशन पर पर प्रोड़क्ट या सर्विस की सेल पर्च एक्सपोर्ट करना चाहते हैं अब क्रिशी से संबंदित प्रोड़क्ट के एक्सपोर्ट करना चाहते हैं दाले हैं चावल हैं मसाले हैं अनाज है फ्रूट फल सबजी कुछ भी आप ड्राइव फ्रूट्स आप एक्सपोर्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहली चीज़ आप के पास प्रोड़क्ट रखति हो और यह आप के पास हो आप बहुत सारे इंडिया नहीं करती है आज देख सब्सक्कारि Peng विधेश पर्सक्राइब नहीं करते हैं थो इसके लावा exporters india.com trade india.com indiamart.com alibaba.com msme.com metas lifestyle ऐसी बहुत सारी companies हैं जो अपने product को export या तो करती हैं या insights पर register हैं यहां से उनकी information को grab करना है उनसे बातचीत करनी है उनके product के sample मंगाने है अगर paid है तो pay करके मंगाना है free sample मिलता तो free sample collection करना है catalog design करना है उनसे catalog मंगाने है उनसे ब्रोशर मंगाने है उनसे price list मंगानी है और product से संबंदित सारी information इकठी करनी है ठीक वैसे ही अगर आप सच में उस product को खरीद रहे होते तो आप क्या करते आप यही काम करते आप product से संबंदित information मंगाते catalog brochure मंगाते sample मंगाते product की पूरी जानकारी लेते उसके price को समझते यही काम तो करते न तो यही काम आपको उन buyers को online ढूंड कर उनसे करना है उसके बाद आपको design करना है अपना proposal किसके लिए export के लिए अब export के लिए जब आप proposal design करेंगे तो उस proposal को design करने के बाद वो सारी information ज लिए उसको promote करना शुरू करेंगे get a detail from manufacturer और service provider यह मैंने भी आपको बताया कि सारी के सारे information manufacturer से और service provider से आप ले सकते तो service provider कौन है आपके जो आपके लिए वो काम करेंगे आज बहुत सारी web development agencies हैं बहुत सारे graphic designers हैं बहुत सारी digital marketing agency हैं उनसे आप अपने product उनके services के information grab करें उसके बाद बहुत सारी चीज़ अगर sample ले सकते हैं demo ले सकते हैं catalog ले सकते हैं information collect कर सकते हैं वो सारी चीज़ दे ले उसकी costing ले डील कैसे करेंगे इसकी जानकारी बिले क्योंकि यही जानकारी आप अपने buyer को देने वाले हैं जब आप export करेंगे उसके बाद important काम क्या करना है उसके बाद आपको करना है find buyer सबसे important चीज़ how to find out international buyer आपके पास company की website है आपके पूरे information है आपके पास product detail है आपके हमारा वीडियो देखना है how to find out international buyer बैने साथ ऐसे तरीके बताएं हैं जहां पर आप international buyer कैसे ढूंड सकते हैं फिर भी कुछ method मैं आपको यहां भी बताएता हूं international buyer ढूंडने के दो तरीके हैं एक है modern method और दूसरा traditional method और traditional method का है आप अपने friends से जो विदेश में रहते हैं उ उनके पास sample बेजें उनसे बातचीत करें उनको mail बेजें उनको proposal बेजें modern method का है आप Facebook, LinkedIn, Twitter, Google, AdWords, Ads, Ads के थूरू अपने product की information वहां तक पहुचा सकते हैं आज अगर आप Facebook के माधिम से advertisement करते हैं ना सिर्फ 100-200 रुपैसे लेकर जो भी आपका budget है इतने budget में ही आप उस product की product की demand किस तरह के देशों में है और यह आपको आपको online मिल जाएगा कि कौन सा product किस देश में सर्च किया था सबस्यादा इस से लिए बहुत सारी वीडियो यूट्यूब चैनल पर आप ज़रूर उनको देखेंगे तो बहुत सारी बातें आपको समझने वाने वाली हैं आपन आप manufacturer आपने traditional method या modern method से आपने one, two, three, four buyers को आपने find out किया आपको करना है रही है send them proposal उन चारों लोगों को आप proposal भेजे प्रपोजल मेल के थ्रूव बेजे और अगर मेल के थ्रूप्र भेजना नहीं आता तो सबसे पहले किसी से proposal मंगवाएं, उस proposal को study करें और उसके बाद अपना proposal design करके अपने buyers को proposal भेजना शुरू करें जिन्होंने आपके product या आपके services में interest शो किया है, उसके बाद give them price offer, कई बार ऐसा होगा कि आपका जो buyer है, वो आप से price offer से पहले कुछ sample मांगेगा ठीक उस तरह से जैसे आपने supplier से sample मांगे थे, वही paid basis पर या free of cost basis पर वो sample साब वहाँ पर भेज सकते हैं, उसके बाद में sample अगर आपका pass होता है, तो payment की terms and condition बर बात होगी, आप बताएंगे कि मैं लेता हूँ 50% on order and 50% before dispatch, तो यह आपकी terms and condition होगी, अगर वो व्यक्ति आपकी terms and condition को समझता है और मानता है तो आपको order देने के लिए तयार होगा और जैसे ही आपका buyer आपको 50% value advance pay करे, ठीक यही order उठा कर आप अपने supplier को दे दे, मतलब मैंने बताया था ना, जितने भी supplier आपने ढूंडे हैं, ट्रेड इंडिया, अली बाबा, एक्सपोर्टर इंडिया, इंडिया मार्ट, जैम, MSME की website, मेटास लैश्टल के, मोडलो केचिन के product, जहां भी आपने product आपको export करना है, अपने buyer को तुरंत वो order, अपने supplier को तुरंत वो order place करें, और जैसे ही आपका material ready हो, उसकी images, उसकी information, अपने supplier से मंगाएं, और वही information उठा के अपने buyer को भेज़ दें, buyer को बोलें कि मुझे बाकी payment deposit करा हो, ताकि मैं material dispatch करूँ, अब material dispatch से लेकर shipment तक और उस राज्ये में, उस देश में, उस व्यक्ति तक पहुँच जाने की सारी information, बहुत सारे videos में आपको मिलने वाली है, मेरा आपसे request है, सबसे पहले basic steps लें, friends, करना बहुत लोग चाहते हैं, लेकिन करने के साथ साथ क्या तरीके अपनाने हैं, इस पर अमल कोई नहीं करना चाहता है, लोगों को ना एक, मतलब, एक hobby है, एक ऐसा उनके मन में crazy है, कि वीडियो देखें तो मज़ा आना चाहिए, दोस्तों कुछ वीडियो मज़े के लिए होती हैं, और कुछ वीडियो लर्निंग के लिए होती हैं, और के वर लर्निंग से आप लाइफ में आगे बढ़ने वाले नहीं हैं, जो भी आपने सीखा है, समझा उसको implement करें, और implement करने के बाद जो problems आएंगी, उनमें strategy को apply करें, और निरंतर प्रयास करते करते एक दिन आप भी एक great exporter की तरह काम करना शुरू कर देंगे, और यह तो बात रही without investment, ट्रेडर भी तो यही काम करते हैं, ट्रेडर क्या करते हैं, अपने supplier से rate लेते हैं, sample लेते हैं, product की detail लेते हैं, और वही information आगे अपने exports related buyer को भेज़ देते हैं, और buyer जैसी order place करता है, वही same material का order वो उठा के अपने supplier को देते हैं, तो ऐसा मैं सोचो कि आप कुछ अलग करने जा रहे हैं, trader भी इसी तरीके से काम करते हैं, और जब आप उस काम में expert हो जाएंगे, तो एक समय ऐसा होगा, कि आपको buyers के उपर depend नहीं रहना पड़ेगा, आप already अपना stock रखेंगे और उस stock से ही आप अपने volume को अपनी sales को lead करेंगे, तो दीरे दीरे करके आप प्रयास जब करेंगे, तो सफलता आपके कदम चुमेगी, यही बात मैं आपको बताता हूँ, Metas Overseas Limited, जो हमारी company stainless steel model location की manufacturing करती है, आज बहुत सारे associates वो क्या करते हैं, वो हमारे product के सारी information लेते हैं, catalog लेते हैं, brochure लेते हैं, काम करने का तरीका समझते हैं, हमसे पूरे training लेते हैं, उसके बाद वो international lead find out करते हैं, क्योंकि Metas Overseas Limited company, stainless steel model location, bathroom vanity, wardrobe, storage cabinet, इनका export भी करती है, तो आपको product चाहिए, तो product भी हमारे पास है, पर मेरा आज का उद्देश्य है, आपको यह बताना की करना कैसे है, तो आप इनकी information लेकर भी, model location से संबंदित information लेकर भी, आप international buyer ढूंड सकते हैं, और जब international buyer आपसे buy करें, तो वो order आप as a supplier हमसे भी ले सकते हैं, तो friends बहुत आसान है import export व्यापार करना, दुनिया का सबसे आसान जो business है वो import export है, क्योंकि दो देश की सरकार मिलकल जब आपस में trade करती हैं, तो वहाँ पर trade license होता है, trade agreement होता है, उस trade agreement के अंतरगत ही import export किया आता है, ना आपके देश में उनके कानून चलते हैं, ना उनके देश में आपके कानून चलते हैं, तो government of India ने उस देश के साथ जो भी कानून बनाए हैं, उसके अंतरगत ही व्यापार होता है, और जो लोग समझदारी से व्यापार करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड में उनका पैसा कभी नहीं डूपता, तो वो क्या method है, वो अगली वीडियो में आपको मिलने वाले हैं, और मस रहें, मैं डॉक्टर अमित महिश्वरी, आपके सुरे भविश्य की कामना करता हूँ, जै हिंद, जै भारत